सो व्यूअर्स, आप देख सकते हैं ये लाइन देखिए यहाँ तक बिल्कुल स्ट्रेट है, कमर से लेके इस पॉइंट तक ये देख सकते हैं। बट जैसे ये ऊपर जाती है तो दिक्कत सौरभ इस तरफ है, इस तरफ है, टर्न नहीं करना, किस तरफ दिक्कत है, लेफ्ट में या राइट में दिक्कत है?
सर इसमें
राइट में ना। तो आप देखिए ये इस लाइन को, ये सीधा गर्दन सीधा है ना, कि किस तरह से ये डेविएट हो रही है। और ये लेफ्ट शोल्डर नीचे की तरफ जा रहा है, राइट शोल्डर उठा हुआ है। इसको मैं अभी आपको दोबारा दूसरे लाइट से दिखाता हूँ। ये जैसे मैं इसको ले जाता हूँ ऊपर, देखिए बहुत ज़्यादा शोल्डर का इम्बैलेंस है। नरेंद्र इंची टेप ले लो, उस पर खड़े हो जाओ। एक कंधे से दूसरे कंधे का बहुत ज़्यादा उठा हुआ है। कोई चोट लगी थी सौरभ?
नहीं सर।
ये तो बहुत बहुत डिफरेंस है,
बहुत आउट है।
बहुत है ना।
हम्म।
अगर इसी चीज़ को ये इस लेवल से देखो कितना, ये कोई ना कोई चोट ज़रूर लगी है सौरभ,
जिम जरूर करता था सर। जि, जिम वगैरह भी करता था सर।
तो कोई ना कोई चोट लगी है। तेरे राइट साइड में जो मसल्स है ना, है ना, ऊपर उठ गई हैं, कमज़ोरी की निशानी होती है।
हम्म।
जब भी कोई पार्ट ऊपर उठता है वो कमज़ोर होता है। अब हमने ये तो देख लिया कि ये उठा हुआ है, वीडियो में सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी, है ना। और ये ही साइड है, ये साइड में कुछ नहीं है। अब टी शर्ट पहन लो आप, ब्रीथ आउट करो, नाइस नाइस। मेरी तरफ करवट ले लो, साइड पे ले लो करवट, नीचे वाला पाँव सीधा, रिलैक्स, इजी, ब्रीथ आउट, सीधा लेट जाओ, छोड़ दो। अगर आया है तो सामने देखो। नरेंद्र भाई क्या लग रहा है बताओ? लाइन तो सीधी हुई है, गर्दन सीधी, सौरभ करेक्शन भी हुआ है, है ना।
लाइन सीधी है।
ये चीज इंची टेप से दोबारा नापे, सुधार तो हुआ है।
है ना, बहुत फर्क पड़ गया ना।
बहुत फ़र्क हो गया सर। जी।
बट अभी भी ये ऊपर है, है ना।
लाइन भी सीधी हो गई।
हाँ, तो इस पर थोड़ी सी needling कर देंगे तो इस मसल को एक बार और लूज करके देखते हैं कि और कितना फर्क पड़ता है। नीडल ला, ला देना, लेट जाओ सौरभ ना, तो थोड़ा सा आपको ये प्रेशर फील होगा जैसे कि एक साइड हुआ है ना। अब मैं सब कुछ जो कुछ भी लगाऊंगा ना आपके राइट साइड में लगाऊंगा, लेफ्ट साइड में नहीं लगाऊंगा, क्योंकि राइट साइड ही आपकी डोमिनेंट है, उठी हुई है। तो needling की वजह से बाद में थोड़ा सा पेन आ सकता है, ठीक है।
Yes sir.
Better लग रहा है। मैं एक बार एडजस्टमेंट और कर लेता हूँ, पहले भी किया था। रिलैक्स, छोड़ेंगे एक बार और मेरे साथ। बहुत अच्छा। आओ अब देखो नरेंद्र ब्रो, अब साफ साफ नजर आ रहा है, गर्दन सीधी, गर्दन सीधी, गर्दन साफ साफ नजर आ रहा है, इम्प्रूवमेंट है ना। गर्दन सीधी, गर्दन सीधी, ठीक है।
जी।
देखो
सब बेटर लग रहा है। बाकी वो तो चेक करने भी मतलब देखने पे ही मालूम।
इसका इलाज नहीं करते, उसको सीधा करने का इलाज करते हैं, ठीक है।
हाँ।
उसके बावजूद भी हाथ नहीं जाता तो हाथ को एक्सरसाइज करनी, बट वो सीधा होगा तभी तो जाएगा, उसके बगैर सीधा किए बगैर तो।
हाँ। हम्म, ये पूरा फोल्ड ही नहीं होता ऐसे, जैसे ये नॉर्मल जा रहा है।
हाँ हाँ हाँ, क्या क्योंकि जाएगा क्या, कैसे, वो ऊपर है, पोजीशनिंग खराब है, है ना।
इस ये साइड। हाँ।
तो आ जाओ। अच्छा, बहुत ज़्यादा दिक्कत के साथ आया था। इस दिक्कत को मैं ये भी बोल सकता हूँ कि उसको विंगिंग ऑफ स्कैपुला है, क्योंकि साफ साफ नज़र आ रहा है कि एक शोल्डर बहुत कमज़ोर हो गया है दूसरे शोल्डर के कंपैरिजन में। इसका हमने ये भी देखा है कि इसको दोनों पाँव में सीवियर प्रोनेशन है, तो अल्टीमेटली मैं इसको एडवाइस कर ही चुका हूँ, ये फॉलो अप करेगा। कितना ये अपने आप को, अपनी बीमारी को समझ पाता है, ये है मेरा इस वीडियो का पर्पस है। आप में से भी किसी को इसी तरह की सेम दिक्कत है, प्लीज़ मेक पॉइंट, आप अननेसेसरी किसी दवाई खा के या अनवांटेडली कोई मूवमेंट या एक्सरसाइज करके ख़राब ना करें। आप पहले असेसमेंट कराएं कि क्यों हो रहा है, फिर ये एक्सरसाइज या दूसरा TREATMENT चालू करें। Thanks for watching this video. Channel को लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमसे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट पूछें। Thank you.